स्वास्थ और सौंधरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाली वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और सौंधरी सक्षम मानी जाती है सुनकर थोड़ा अजीव लगता है लेकिन अब बिल्कुल सही है व्योटी एक्सपर्स की माने तो भिंडी का पानी बनाकर नियामित अपने बालों में लगाने से कई तरह के चौकाने वाले रिजर्ट देखने को मिलते हैं भिंडी के पानी में विटामिन सी के अलावा फाइवर, आयरन, बीटा केराटीन, विटामिन ए, कैल्शियम, मैगनेशियम, कोटेशियम, जिंक, प्रोटीन और फॉलिक एसिड जैसे कई जरूरी निउट्रियंट्स मौजूद होते हैं जो बालों को फायदा पहुचाते हैं भिंडी के पानी में पाये जाने वाला बीटा केराटीन बालों को हेल्दी, सौफ, शाइनी और स्ट्रेट लुक देने का काम करता हैं जिससे आपको पालर में जाकर बालों को एक्सपेंसिब केराटीन ट्रीटमेंट कराने के जरुवत नहीं पड़ती हैं नियामित अपने बालों में भिंडी का पानी लगाने से हेयर फॉल में आश्चर चनकमी देखने को मिलती हैं भिंडी का पानी बालों को पतला और दो मोहा होने से बचाता हैं और बालों को लंबा वगहना बनाए रखने में मदद करता हैं भिंडी का पानी पूरी तरह से केमिकल फ्री होता है जिस कारण इसके इस्तमाल से बालों को कोई नुकसान नहीं होता है भिंडी के पानी में हाइडरिटिंग का गुर्ण पाय जाता है जो बालो की नमी को बनाए रखता है जिससे बाल रूखे वा बीजा नहीं दिखते हैं तो फिर भिंडी के पानी को कैसे त्यार करना है इसके बारे में जाने के लिए बने रेस वीडियो के साथ भिंडी का पानी बनाने के लिए तीन से चार ताजी भिंडी ले ले इसके बाद इसे पानी से अच्छे से धोकर छोटे छोटे टुकडों में कट कर ले इसके बाद इन कटे हुए भिंडी के टुक्रों को एक बॉल में डाल दे इसके बाद इसमें एक ग्लास पानी डाल कर रात भर के लिए धक कर रख दे ऐसा करने से भिंडी के सारे पोशक्ततों पानी में अच्छे से खुल जाएंगे अगले सुबा इस पानी को किसी बर्तन में रखकर गैस पर हुबा ले पानी जब आधा हो जाए तब गैस बंद कर दे और पानी को ठंडा होने के लिए रखते जब पानी पूरी तरह से ठंडा हो जाए तब इसे चन्नी की सहायता से स्प्रे बोतल में चान कर इस्टोर कर ले अब यह भिंडी का पानी इस्तमाल में लाने के लिए तयार हो चुका है इस पानी को फ्रीज में वन वी के लिए इस्टोर करके रखा जा सकता है भिंडी का पानी बालों के लिए काफी फायदे मन माना जाता है। नियामित इस पानी का इस्तेमाल करने से बालों से जुरी समस्याय दूर हो जाती है। साथी बाल लंबे, घने, मजबूर और खुबसुरत बनते हैं। तो फिर आज आपने इस वीडियो में बालों में भिंड दायूं तसला और शेयर जरूर करें। ताकि इसी तरह हम नहीं नहीं जानकारियां आप तो पहुचाते रहें। धन्यवाद।